जय श्री कृष्णा, राधे राधे। आज हम मार्गशीर्ष मास का दूसरा अध्याय सुनेंगे और श्री कृष्ण भगवान की पवित्र पौराणिक पुण्यफल देने वाली आगे की कथा सुनेंगे। श्री ब्रह्मा जी विष्णु भगवान से बोले कि हे देवेश, आपने श्री विष्णु को प्राप्त करने के लिए मार्गशीर्ष मास का विधि विधान से भक्ति पूजन करने को कहा, इसलिए हे देवेश, अब आप यह बताने की कृपा करें कि मार्गशीर्ष मास के स्नान की क्या विधि है। फिर श्री विष्णु भगवान ब्रह्मा जी से बोले कि हे पुत्र, तुमने मनुष्य की भलाई के लिए बहुत उत्तम प्रश्न किया है। अब मैं तुम्हें मार्गशीर्ष मास के स्नान की संपूर्ण विधि बताता हूँ, तुम ध्यान से सुनो। मनुष्य को चाहिए कि आलस्य को छोड़कर सूर्य उदय से पहले उठकर विधि विधान से नित्य कर्म व आचमन आदि कर अपने गुरु को नमस्कार करके मेरा स्मरण करे। मल मूत्र का त्याग करके पवित्र होकर मौन रहकर भक्ति भावना से मेरे विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करे, संकीर्तन करे। यथा विधि मृतिका आदि से शुद्ध होकर मौन रहकर दंत धावन करके आचमन कर विधि विधान से पवित्र स्थान या पवित्र नदी में जाकर स्नान करे। अगर पवित्र नदियों में स्नान करना संभव न हो तो स्नान वाले जल में गंगा जल की बूंदें डालकर के स्नान करने पर भी वह गंगा स्नान ही माना जाएगा। हे महामते, तुलसी के जड़ की मिट्टी को तुलसी पत्र सहित लेकर मूल मंत्र या गायत्री मंत्र से अभिमंत्रित करें। मूल मंत्र से उस मृतिका को शरीर पर लगाकर तालाब या कुएं के जल से स्नान करें और जल के अंदर नाक डुबोकर के मंत्र का जाप करें। उस जल में स्नान करते समय तीर्थ स्थल की कल्पना करते हुए विधान मंत्र जाप करें। मूल मंत्र है ओम नमो नारायणाय। यह अष्टा अक्षर मंत्र मेरा अर्थात विष्णु भगवान का है। पवित्र होकर अपने चारों ओर हाथ में कुशा लेकर आचमन करें। शुद्ध जल से स्नान करके विधान कल्पना करते हुए इस मंत्र का जाप करें कि तुम विष्णुपाद से प्रकट हुई हो, अतएव तुम वैष्णवी हो और तुम विष्णु देवता हो, तुम मेरी रक्षा करो। जन्म से मरण पर्यंत आपको नमस्कार है। वायु देवता को साढ़े तीन कोटि तीर्थ कहा गया है। हे जानवी, जो स्वर्ग और अंतरिक्ष में है वे सब तुम्हारे जल में वास करते हैं। तुम्हारा नाम नंदिनी और देवताओं के यहाँ नलिनी नाम है।
दक्ष पुत्र विहंगा आकाश गंगा विश्ववगा संसार गामिनी, यह नाम योगी लोग कहा करते हैं। हे जानवी, तुम विद्याधरी, सुप्रसन्ना, लोक प्रसादनी, लोकों को प्रसन्न करने वाली हो तथा क्षेमा क्षेम स्वरूपा, जानवी जहत नया, शांता शांति प्रदायनी अर्थात शांति को देने वाली हो। इन पवित्र नामों को स्नान करते समय नित्य याद करें और स्मरण करें। वह तीन लोक में गमन करने वाली गंगा सदा उस स्थान में वास करती है। हाथ जोड़कर इन मंत्रों को सात बार बोलें। जल में अंजलि लगाकर पुनः तीन, चार, पाँच, सात बार गंगा स्नान करें। उसी प्रकार मिट्टी को भी अभिमंत्रित करके शरीर में लगावें। मृतिका का मंत्र है, हे अश्वकांते अर्थात हे मृतिके, तुम घोड़ों से क्रांत हो अर्थात तुम्हारे ऊपर घोड़े चला करते हैं। हे रथकांते अर्थात तुम्हारे ऊपर रथ चला करते हैं। हे विष्णुकांते अर्थात श्री विष्णु भगवान के चरण कमलों से तीन लोकों को नापने वाले। हे वसुंधरे अर्थात रत्नों को धारण करने वाली। हे मृतिके, जो मैंने पाप किए हैं उन पापों का नाश करो। हे मृतिके, सैकड़ों बाहु वाले श्री कृष्ण ने वाराह रूप में तुमको ऊपर उठाया है। हे सुव्रते, तुम समस्त प्राणियों के उत्पत्ति स्थान हो, तुमको नमस्कार है। इस प्रकार स्नान करके विधि विधान से आचमन करें और जल के किनारे खड़े होकर श्वेत वस्त्र धारण करें। आचमन करके देवता पितर ऋषियों का तर्पण करें और वस्त्र को पहनकर तर्पण की धोती को निचोड़ दें। हे द्विश्रेष्ठ वैष्णव लोग, मंत्र से अभिमंत्रित करके ललाट पर शुद्ध मृतिका को लगावें। आलस्य से रहित होकर तथा यथासंख्य ऊर्ध्व पुंड तिलक धारण करें। हे ब्राह्मण, ब्राह्मण सदा बारह पुंड धारण करें। हे पुत्र, क्षत्रिय लोग चार पुंड को धारण करें और वैश्य लोग दो पुंड को धारण करें तथा स्त्री और शूद्रों को एक पुंड धारण करना चाहिए। मस्तक, उदर, वक्ष, स्थल, कंठ, दोनों कोख, दोनों कान, पीठ, त्रिक अर्थात रीढ़ में, पीठ के निचले भाग में और सिर पर धारण करें। हे अनंग, ब्राह्मण को सदा बाहर तिलक धारण करने को कहा गया है। क्षत्रिय ललाट अर्थात मस्तक में, हृदय में, दोनों भुजाओं में धारण करें। वैश्य लोग ललाट में, हृदय में धारण करें तथा स्त्री और शूद्र लोग केवल ललाट पर ही तिलक धारण करें। ललाट में केशव का, उदर में नारायण का ध्यान करें। वक्ष स्थल में माधव का, कंठ में गोविंद का, दक्षिण कोख में विष्णु का, बाहु में मधुसूदन का ध्यान करें।
कानों के मूल भाग में त्रिविक्रम का, वाम पार्श्व में वामन का, वाम बाहु में श्रीधर का, कान में ऋषिकेश का, पीठ में पद्मनाभ का और रीढ़ में दामोदर का न्यास करें और हाथ धोकर जल को वसुदेव का स्मरण कर सिर पर धारण करें। इस प्रकार ब्राह्मण धारण करें। अब क्षत्रिय के लिए निश्चय करें। प्रथम ललाट में केशव का, हृदय में माधव का, हे वत्स दोनों बाहुओं में मधुसूदन का स्मरण करें। यह विधि क्षत्रिय के लिए है। अब वैश्य का कृत्य तुम ध्यान से सुनो। ललाट में केशव का, हृदय में माधव का ध्यान करें। स्त्री और शूद्र ललाट में केशव का ध्यान करें। इस विधि से हमारी प्रसन्नता के लिए पुंडों को धारण करें। श्याम वर्ण का तिलक शांति को देने वाला, वश में करने के लिए रक्त वर्ण का तिलक कहा गया है। पीत वर्ण का तिलक करने से लक्ष्मी की प्राप्ति होती है। श्वेत वर्ण का तिलक करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। इन तिलकों को एकांतवासी होकर महाभाग लोग समस्त लोक के हित में रत रहने वाले धारण करते हैं। बीच में छिद्र छोड़कर विष्णु चरण की आकृति के समान पुंड को धारण करें। मध्य में छिद्र से युक्त तिलक को हरि मंदिर कहते हैं। ऊपर को उठा हुआ सुंदर हो, सीधा हो, पतला हो, पार्श्व भाग सुंदर हो, मन को मुग्ध करने वाला हो, यह उत्तम तिलक कहा गया है। जो बिना छिद्र का तिलक धारण करते हैं वे द्विजों में अधम हैं, और जो द्विजों में अधम बिना छिद्र का ऊर्ध्वपुंड को धारण करते हैं वे तिलक में लक्ष्मी के साथ स्थित मुझको अलग करते हैं और ललाट में कुत्ता को पैर लगाते हैं। इसमें कुछ भी संशय नहीं है, इसलिए छिद्र युक्त पुंड को धारण करें। यदि बड़ा छिद्र हो तो उत्तम कहा गया है। ब्राह्मण लोग हरि के सालोक्य पद प्राप्ति के लिए सदा इस तिलक को धारण करें। अब हम श्री कृष्ण भगवान की आगे की पवित्र कथा को सुनते हैं। इस अध्याय में हम पूतना वध की कथा को सुनेंगे। गोकुल में पुत्र जन्म के बाद जब यशोदा की चेतना लौटी तो एक सुदर्शन शिशु को अपने बगल में पाया देख कर वह फूली नहीं समाई। गांव प्रमुख नंद के घर पुत्र जन्म की खुशी पूरे गोकुल में मनाई गई। सभी बहुत प्रसन्न थे। सभी गोपियां नंद के लाल को देखने के लिए आतुर हो रही थी। यशोदा के पास आकर उन्होंने लाल लाल होठ वाले कमल नयन शिशु को देखा तो देखती ही रह गई। सब के सब शिशु को बस एक बार अपनी गोदी में लेना चाहती थी। ब्रजवासियों ने अपने पशुओं और घरों को खूब सजाया, खूब नृत्य गीत का आयोजन किया गया। नंद ने ब्राह्मणों को खूब दान दिया, स्वादिष्ट भोजन का आयोजन किया गया। कंस ने देवकी और वसुदेव को उदर मुक्त कर दिया, पर मन में वह बड़ा ही व्यग्र था। उसने अपने मंत्रियों की एक सभा बुलाई और रात्रि की घटना का वर्णन सुनाया। मंत्रियों ने कहा कि महाराज, आप चिंतित मत होइए। मथुरा के आसपास के शहर और गांव में जितने भी नवजात शिशु पैदा हुए हैं, हम उनको ढूंढ ढूंढ कर मार डालेंगे।
पूतना को इस कार्य के लिए नियुक्त किया गया। पूतना बड़ी ही विशाल और भयानक राक्षसी थी। वह आकाश मार्ग से उड़ सकती थी तथा अपनी इच्छा अनुसार रूप धारण कर सकती थी। कंस ने उसे बुलाकर नवजात शिशुओं का वध करने का आदेश दिया। उसने एक सुंदर स्त्री का रूप धारण किया और आकाश मार्ग से उड़कर गोकुल में पहुंच गई। वहां उसने गोपियों को नंद के घर जाते हुए देखा। वह भी गोपी का वेश धारण करके माता यशोदा के पास पहुंच गई। वहां उसने एक सुंदर शिशु को पालने में सोते हुए देखा। उसने शिशु पर प्यार भरी दृष्टि डालकर यशोदा से अनुरोध किया कि मुझे एक महात्मा से सिद्धि प्राप्त है, मैं शिशु को गोद में लेकर आशीर्वाद दूंगी और अपना अमृत रूपी दूध पिलाऊंगी तो यह बड़ा ही दीर्घायु होगा। माता यशोदा ने सोचा कि मेरे पुत्र को अमृत रूपी दूध मिले, इससे अच्छा और क्या हो सकता है। पूतना ने शिशु को गोद में लिया। उसने अपने स्तन पर पहले से ही विष लगा रखा था। जो ही पूतना ने उसे दूध पिलाना चाहा, शिशु रूपी प्रभु ने दूध के साथ साथ उसके प्राण भी खींचने शुरू कर दिए। पहले तो पूतना चीखी, अरे बस बस छोड़ो, मुझे जाने दो। फिर उसका पूरा शरीर पसीने से तरबतर हो गया, मानो उसके प्राण ही निकल रहे हों। सहन शक्ति ने साथ छोड़ दिया। वह रोती हुई बाहर आ गई और अपने असली रूप में आकर भागने लगी। थोड़ी दूर जाते ही वह निष्प्राण होकर कटे हुए वृक्ष की भांति धरती पर गिर पड़ी। उसके विशाल शरीर ने असंख्य पेड़ों को अपने नीचे कुचल डाला। रोहिणी और यशोदा अन्य गोपियों के साथ रोती हुई उसके पीछे भागी। थोड़ी दूर आगे जाने के बाद उन्होंने पूतना के निर्जीव शरीर के पास नंद के बालक को खेलते देखा। जिस समय प्रभु ने पूतना का दूध पिया था, उसी समय उसे पापों से मुक्ति मिल गई थी। गांव वालों ने उसके विशाल शरीर के टुकड़े करके उसकी अंत्येष्टि करी। स्वयं प्रभु के स्पर्श के कारण अंत्येष्टि के समय चिता से उठने वाला धुआं चंदन की भांति सुगंधित हो गया। हालांकि पूतना शिशुवध की इच्छा से आई थी, परंतु कृष्ण को दूध पिलाने के कारण भगवान कृष्ण ने उसे धाई माँ की उपाधि दे दी। तुलसी महारानी की आरती। तुलसी महारानी नमो नमो, हर की पटरानी नमो नमो। कौन से महीने में बोई रानी तुलसा, तो कौन से महीने में हुई हरियाली। आषाढ़ के महीने में बोई रानी तुलसा, तो सावन के महीने में हुई हरियाली। कौन से महीने में हुई तेरी पूजा, तो कौन से महीने में हुई पटरानी। कार्तिक के महीने में हुई मेरी पूजा, तो मंगसर मास में हुई पटरानी।
धूप दीप नैवेद्य आरती तो पुष्पन की बरसा बरसानी। छप्पन भोग चतीसो व्यंजन तो बिन तुलसा हर एक न मानी। जो कोई तुलसा को सवेरे गावे तो श्री कृष्ण के दर्शन पावे। जो कोई तुलसा को दोपहर गावे तो खीर खांड का भोग लगावे। जो कोई तुलसा को संध्या को गावे तो श्री कृष्ण जी की आरती उतारे। जो कोई तुलसा को आधी रात को गावे तो श्री कृष्ण जी के चरण दबावे। तुलसा महारानी नमो नमो, हर की पटरानी नमो नमो। जय हो तुलसी माता की जय। इस तरह आज हमने मार्गशीर्ष मास का दूसरा अध्याय सुना। आशा करती हूँ यह आपको जरूर पसंद आएगा। मेरे साथ बने रहने के लिए आपका धन्यवाद। आगे आने वाली कथा के लिए भी इसी तरह आप मेरे साथ बने रहें। धन्यवाद।